Everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. NMDC की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है अप्रेंटिस पदों के लिए, डिफरेंट अप्रेंटिस पदों के लिए, जिसमें ग्रेजुएट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, टेक्नीशियन ट्रेड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और प्रोग्रामिंग एंड सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही Coal Sector से रिलेटेड, Metal Mining और Power Sector से रिलेटेड vacancies से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए वैकेंसी को देखते हैं। ये वैकेंसी NMDC limited की तरफ से निकाला गया है। आपको बता दें NMDC एक सरकारी कंपनी है जिसका फुल फॉर्म है national mineral development corporation limited. ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आने वाली कंपनी है और ये जो वैकेंसी निकाला गया है ये वेलाडीला आयरन और माइंस के लिए निकाला गया है जो कि बचेली कॉम्प्लेक्स में पड़ता है। ये दंतेवाड़ा छत्तीसगढ़ में पड़ता है, सिचुएटेड है। तो आपको वहाँ पे जाके ये ट्रेनिंग करना पड़ेगा। तो ये एक तरह से अप्रेंटिस ट्रेनिंग का वैकेंसी है और इसमें और डिटेल के बारे में मैं बात करता हूँ। ये जो वैकेंसी है ये मई को निकाला गया है, 10 मई को, और इसका जो लास्ट डेट है वो 15 जून तक लास्ट डेट है। और इसको अप्लाई करने का जो तरीका है वो कुछ अलग है, मैं आपको बताऊंगा कैसे अप्लाई करना है आपको। तो सबसे पहले मैं वैकेंसी के बारे में बात करूँ तो NMDC जो है BOIM Bacheli complex invite कर रहा है ग्रेजुएट टेक्नीशियन और ट्रेड अप्रेंटिस के लिए under apprentice act 1961। Eligible candidate जो भी हैं, जिनके पास भी रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशंस होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई जो है वो ईमेल और पोस्ट के जरिए आपको करना है। यहाँ पे जो पहला मैं बात करूँ वैकेंसी ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए टोटल 16 वैकेंसी है, जिसमें कौन अप्लाई कर सकते हैं मैं बताता हूँ। जो 4 साल कंप्लीट कर चुके हैं degree in civil, mechanical, electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स और माइनिंग इंजीनियरिंग, ये लोग अप्लाई कर सकते हैं इस ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। यहाँ पे नंबर ऑफ अप्रेंटिस 16 लिखा हुआ है, यहाँ पे स्पष्ट नहीं किया गया है कि भैया CIVIL के लिए कितना है, माइनिंग के लिए कितना है, इलेक्ट्रिकल के लिए कितना है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए कितना है, माइनिंग के लिए कितना है। और बात करता हूँ टेक्नीशियन अप्रेंटिस का, तो टेक्नीशियन अप्रेंटिस का भी 13 वैकेंसी निकाला गया है, जिसमें जो DIPLOMA वाले कैंडिडेट हैं, जो DIPLOMA पास कर चुके हैं, जो 3 ईयर DIPLOMA किए हैं, अगर 2 ईयर भी किए हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, बट से आपका 12 होना चाहिए। 12 होने के बाद आप लेटरल एंट्री लिए हों तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो 3 ईयर DIPLOMA होना चाहिए। जो ब्रांच के लिए निकाला गया वो है mechanical, electrical, electronics and telecommunication, mining, modern office practice management and computer science and application, ये लोग अप्लाई कर सकते हैं। यानी कुल मिलाकर के कहा जाए तो भैया MECHANICAL, इलेक्ट्रिकल इलेक् का वैकेंसी है, माइनिंग का वैकेंसी है और कंप्यूटर वाला जो COMPUTER SCIENCE वाला वैकेंसी है IT sector का, वो ट्रेड टेक्नीशियन अप्रेंटिस में इतना अप्रेंटिस का वैकेंसी है।
जो थर्ड पोस्ट है, थर्ड कैटेगरी है, वो है programming and system administrator assistant का। इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी निकाला गया है, तीस पोस्ट का वैकेंसी निकाला। और ये जो अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट लिया है सी ओ पी ए से। सी ओ पी ए का मतलब है भैया national council for vocational training in computer operator and programming assistant. जो ये डिग्री किए हुए हैं वो इन तीस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल जो पोस्ट की बात करें तो 59 पोस्ट का वैकेंसी निकाला गया है। अब इसको अप्लाई कैसे करेंगे, इसके लिए इसमें लिखा हुआ है कि भैया आपको सबसे पहले रजिस्टर करना है। किसमें रजिस्टर करना है? M H R D N A T S dot G O V dot in में। यानी कि यहाँ पे जो W W W dot M H R D N A T S dot G O V dot in जो साइट दिया हुआ है, इस साइट को आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पे एन ए टी एस पोर्टल में जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आपको नहीं पता है कि रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है एन ए टी एस पोर्टल में, तो आप कमेंट सेक्शन में कह सकते हैं, मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। फिलहाल के लिए आप N A T S registration search करके यूट्यूब में देख सकते हैं, बहुत लोगों का वीडियो अवेलेबल है। माइनिंग चैनल का भी वीडियो अवेलेबल है, आप उनको देख सकते हैं। माइनिंग टेक्निकल सर का वीडियो अवेलेबल है जिसमें अच्छे से बताया गया है कि आप एन ए टी एस में कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे। आप वहाँ से एन ए टी एस रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो पहले कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जो जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इसमें बोला गया है कि भैया जो डिग्री या DIPLOMA या जो भी कोर्स है आपका वो ख़त्म कर चुके हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप थर्ड ईयर में हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, पहला चीज़। दूसरा जिसमें लिखा हुआ है कि भैया DIPLOMA डिग्री आप ख़त्म कर लिए हैं उसके बाद तीन साल का गैप नहीं होना चाहिए। यानी फॉर एग्जांपल अगर आपका 2016 से 19 DIPLOMA का ईयर रहा हो तो 19 के बाद 20, 21, 22 तक अप्लाई कर सकते हैं, मतलब आप अप्लाई कर सकते हैं। वही अगर आप 2017 में पास किए होंगे तो 18, 19, 20 हो जा रहा है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। यानी कि पास आउट होने के बाद तीन साल नहीं होना चाहिए। अगर तीन साल से कम हो रहा है तो अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो तीन साल है ये आप जोड़ेंगे जून 2021 का डेट से आप इसको कैलकुलेट करके देखेंगे। अगर आपका नहीं हो रहा है तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। एक और चीज़ इसमें इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, खास बात कि भैया जो भी अप्रेंटिस एक्ट के तहत कहीं भी पहले ट्रेनिंग कर चुके हैं या कर रहे हैं वो वापस से इसमें ट्रेनिंग नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल अगर आप कोल माइंस में पीडीपीटी कर चुके हैं या कोल माइंस में ट्रेनिंग कर चुके हैं या कहीं भी कर चुके हैं तो फिर आप दोबारा ट्रेनिंग नहीं कर सकते हैं अगर अप्रेंटिस एक्ट के तहत किए हैं तो। उसके बाद बोला गया है कि जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा इसका, वो सिलेक्शन आपका नंबर वंबर देख के एक निकाला जाएगा एक मेरिट लिस्ट, और मेरिट लिस्ट के हिसाब से आपको किया जाएगा। और जो ट्रेनिंग ट्रेनिंग पीरियड होगा वो आपका एक साल का होगा। और एक चीज़ और लिखा हुआ है, the apprenticeship training scheme does not guarantee any employment on completion of apprenticeship training. यानी आपका अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग खत्म हो जाने के बाद आप कंपनी में दावा नहीं कर सकते एम्प्लॉयमेंट का, यानी नौकरी का।
आपको बता दें कि जैसे एस में अभी दावा चल रहा है, आईटीआई वाले लड़कों लोग स्ट्राइक कर रहे हैं कि हमें जॉब दे। ऐसे बहुत जगह पे अभी ये सब मैटर गरमाया हुआ है कि मैंने यहीं से अप्रेंटिस किया है तो मुझे कहीं भी टेम्प्रोरी तौर पे जॉब दिया जाए। तो इसीलिए कंपनी अब जितनी भी अप्रेंटिस वाली वैकेंसी निकालती है उसमें क्लियर स्पष्ट लिख देती है कि भैया आप यहाँ से अप्रेंटिस करेंगे तो फिर आप यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट का दावा नहीं कर सकते हैं आपका ट्रेनिंग खत्म होने के बाद। और ये जो ट्रेनिंग होगा ये एक साल का होगा। तो स्टाइपेंड इसमें बहुत अच्छा है, मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि DIPLOMA वाले कैंडिडेट को अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई भी कंपनी, अगर कोल इंडिया लिमिटेड के अंदर भी आप ट्रेनिंग करते हैं तो आपको आठ हज़ार टका स्टाइपेंड मिलता। B.TECH वाले के लिए नौ हज़ार था और आईटीआई वालों के लिए सात हज़ार था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस का बीस हज़ार रुपया स्टाइपेंड दिया गया है, यानी ग्रेजुएट अप्रेंटिस को बीस हज़ार रुपया स्टाइपेंड पर मंथ मिलेगा। अगर टेक्नीशियन अप्रेंटिस है तो सोलह हज़ार रुपया पर मंथ मिलेगा। और अगर ट्रेड अप्रेंटिस है यानी आईटीआई वाले या वो सर्टिफिकेट वाला है तो फिर आपको दस हज़ार रुपया पर मंथ मिलेगा, जो कि अभी प्रेजेंट रेट चल रहा है एनएमडीसी का, उस हिसाब से आपको मिलेगा। तो ये एक खास बात है कि यहाँ पे स्टाइपेंड बहुत अच्छा है। आगे मैं बताता हूँ कि आप अप्लाई कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको M H R D N A T S में लॉगिन करना है और M H R D N A T S में रजिस्टर करना है। देन आपको वहाँ से लॉगिन कर लेना है। और आपको क्या करना है, अपना कुछ डॉक्यूमेंट जैसे कि एन ए टी एस में जब आप रजिस्टर करेंगे तो उससे एक जो पेज, वो फाइनल पेज होगा उसको प्रिंट निकाल लेंगे, इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर ये सब लिखा रहेगा अप्रेंटिस पोर्टल वाला, उसका आपको प्रिंट निकाल लेना है। देन आपको एक रिज्यूम बनाना है, उस रिज्यूम में आपको राइट साइड में फ़ोटो चिपका देना है, अपना रिसेंट साइज़ का फ़ोटो, और अगर नहीं है तो रिज्यूम में भी आप डिजिटली चिपका सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, बट रिसेंट होना चाहिए वो। उसके बाद अपना एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन भी लिखना है एक जगह पे, एक पेपर में, और आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, आपका एड्रेस प्रूफ यानी कि आपका आधार कार्ड, आपका क्वालिफिकेशन यानी कि क्वालिफिकेशन का मतलब है कि भैया दसवां क्लास का मार्कशीट, दसवां क्लास का पासिंग सर्टिफिकेट अगर DIPLOMA वाले हैं तो, अगर B.TECH वाले हैं तो ट्वेल्थ क्लास का पासिंग सर्टिफिकेट और ट्वेल्थ क्लास का, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो भी आप इंक्लूड करते हैं। और उसके बाद जितने भी सेमेस्टर हैं, अगर आप DIPLOMA में हैं, अगर ईयरली हुआ है आपका तो ईयरली भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो जितने भी रिजल्ट हैं आपके मार्कशीट हैं उन सबका स्कैन करके आपको कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपका लाभ लेना है तो कास्ट सर्टिफिकेट भी इंक्लोज कर सकते हैं। और फोटो सबका स्कैन करेंगे, जितना भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है क्लियरली सबको स्कैन करेंगे। स्कैन करने के बाद एक पीडीएफ बनाएंगे और पीडीएफ में सबसे पहला जो पेज होगा वो रिज्यूम का होगा। देन जो सेकेंड पेज होगा वो आप अपना डेट ऑफ बर्थ रखेंगे, देन आपका टेंथ क्लास का मार्कशीट वगैरह ऐसा करते हुए आप अटैच करेंगे पूरे फाइनल ईयर तक। और अटैच करने के बाद एक पीडीएफ बनाएंगे और उस पीडीएफ को यहाँ पे एक ईमेल आईडी लिखा हुआ है, इस ईमेल आईडी में आपको सेंड करना है।
इस ईमेल आईडी में आपको सेंड करना है। सेंड करने के बाद आपको आपके नंबर को देखते हुए एक मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा और उस मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम आता है तो फिर आपको वापस बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए और फिर आपका ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा। मे भी इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि अभी लॉकडाउन का स्थिति चल रहा है सब जगह, तो इसमें एक दो महीना भी लेट भी हो सकता है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे, बट अप्लाई कर देंगे आप। और एक ख़ास बात जो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो भैया लोकल रेसिडेंट है उन कैंडिडेट को रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा, यानी उसको प्रेफरेंस मिलेगा। मतलब छत्तीसगढ़ के जो हैं और ख़ासकर जो दंतेवाड़ा से हैं, जो आसपास में जितने लोकल रेसिडेंट्स होंगे वहाँ के, वो अगर अप्लाई करते हैं तो उनकी चांदी चांदी होगी क्योंकि उनको प्रेफरेंस मिलेगा। और सोलह, तेरह, तीस इन सीटों में अगर प्रेफरेंस मिले तो आप सोच सकते हैं कि एक तरह से कि आपके लिए बहुत कम सीटें बच जाएंगी, बाहर वाले कैंडिडेट के लिए बहुत कम सीटें बच जाएंगी। अप्लाई करने के बाद एक चीज़ और बोला गया है कि भैया जो अभी हॉस्टल एकोमोडेशन आपको नहीं दिया जाएगा, हॉस्टल एकोमोडेशन इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन को देखते हुए इसको बंद कर दिया गया है फ़िलहाल, तो आपको अपना एकोमोडेशन में रहना पड़ेगा। और कैंडिडेट को जब शॉर्टलिस्ट किया जाएगा तो आपको ईमेल सेंड किया जाएगा या फिर आपको एसएमएस भेजा जाएगा, मोबाइल नंबर जो भी आप रजिस्टर कराएंगे उससे, या फिर पोस्ट के जरिए आपको भेजा जाएगा। तो आप अपना ईमेल आईडी चेक करते रहेंगे और मोबाइल का मैसेज भी चेक करते रहेंगे ताकि आपसे ये चीज़ें छूट ना जाए। आई होप आपको अच्छे से ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आपको ऐसे ही वीडियो से अपडेट रहना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और अगर ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे देख के मोटिवेशन मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।